बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ में restaurant stylematarpaneer की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक बड़े साइज़ का प्याज। प्याज को मैंने रफली कट कर लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक बड़ा साइज़ का टमाटर और इसको मैं ढक कर रखूँगी दो मिनट के लिए। अब दो मिनट के बाद मैं इसको हल्का सा चला लूँगी बस कि जो नीचे का प्याज है वो ऊपर आ जाए और इस तरीके से बस हम कर लेंगे और फिर से इसको ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि ये सारी चीज़ें सॉफ्ट हो जाए। तो अभी आप देख सकते हैं टमाटर और कितने अच्छे से जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं और प्याज भी जो है वो ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं। तो बस गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, कुछ पाउडर मसाले जिसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो छोटे चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी धनिया पाउडर और ये तमाम मसालों को पीस लेंगे। कढ़ाई में ऐड कर देंगे तीन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और उसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। शाह ज़ीरा है तो वो भी ऐड कर सकते हैं और ज़ीरे को जो है वो चटकने देंगे और इसकी जो खुशबू है वो बहुत अच्छी आती है डिश में। और ये जो मसाला प्रिपेयर करके रखा हुआ था हमने वो ऐड कर देंगे और इसको फुल फ्लेम पर ही हम भूनेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। मसाला जो है बहुत ही जल्दी और फटाफट से भुन जाता है, ज़्यादा इसको कुछ पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अभी आप देख सकते हैं फुल फ्लेम पर ही हम इसे भून लेंगे और लगातार चलाते हुए बस इसको हमें चलाते रहना है और ये अपने आप भूनते जाएगा। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक कप मटर और मटर डालने के बाद भी इसको हम अच्छे से भूनेंगे। देख सकते हैं आप अच्छे से हम इसको चम्मच चला रहे हैं, वरना ये जो है वो चिपकने लग जाएगा कढ़ाई में और इसका फिर फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। इसलिए लगातार चलाते हुए इसको हमें पूरा अच्छे से भून लेना है। तो तीन से चार मिनट के बाद ही इसका जो ऑयल है वो दिखने लग जाता है और पाँच से सात मिनट में ये मसाला जो है वो पूरा अच्छे से भून जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं ऑयल कितना अच्छे से इस पर छूटने लगा है। तो बस ये मसाला जो है वो हमारा बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट हो चुका है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी 200 ग्राम पनीर। तो पनीर ऐड करने के बाद भी इसको हल्के हल्के हाथों से बस हमें मिक्स कर लेना है। बहुत झटपट से बनने वाली रेसिपी है, लेकिन बहुत डिलीशियस और टेस्टी बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर जो हमने मसाला पीसे थे मिक्सर के जार में, उसमें मैं ऐड कर दूंगी एक गिलास पानी और वो पानी मैं इसमें ऐड कर दूंगी।
ताकि मटर जो है वो भी हमारे गल जाए और पनीर जो है वो थोड़ा अच्छे से और सॉफ्ट हो जाए। तो इतना पानी मैंने एक गिलास इसमें ऐड कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड कर दीजिए, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में नमक नहीं डाला था, इसलिए मैं अब नमक इसमें ऐड करूँगी। तो मैं आधा छोटा चम्मच ऐड कर दूँगी नमक और आधा छोटा चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी गरम मसाला पाउडर। और बस इसको हम रख देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि मटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, पनीर भी सॉफ्ट हो जाए और ये ग्रेवी जो है वो थोड़ी सी थिक हो जाए, क्योंकि इतनी पतली जो है वो ग्रेवी नहीं रहती है, बहुत थोड़ी थिक हो जाए, इसके लिए हम 10 से 15 मिनट रख देंगे इसको। तो ये हमारा मटर पनीर रेडी हो चुका है, आप इसे सर्व कर सकते हैं नान या पराठे के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।